हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि combined footing की reinforcement डिटेल आप किस तरीके से रीड करेंगे और, और उसको साइट पे किस तरीके से प्लेस करेंगे, वो सारी डिटेल इसके अंदर दी गई है। अलग अलग टाइप्स का combined footing होता है, जैसे जैसे मेरे पास अलग अलग टाइप का combined footing आता रहेगा मैं उसकी वीडियो बना के आपको देता रहूँगा। तो आज मैं इस combined footing की डिटेल्स आपको बताने वाला हूँ और उसको रीड करके बताने वाला हूँ कि उसको आप किस तरीके से रीड करेंगे, किस तरीके से आप इसको समझेंगे। तो गाइस इस वीडियो में आप एंड तक बने रहे, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो ये जो लाइन दिख रही है ये है पूरी एक combined footing जो रेक्टेंगल शेप में दिख रही है आपको, ये है combined footing. Combined footing इसलिए बोला गया है क्योंकि इसके अंदर एक से ज़्यादा कॉलम है, यानी अंदर चार कॉलम है, इसलिए ये combined footing हो गई। अगर ये दो footing भी होता और यहाँ से इसको लाइन कट रहती तभी भी इसको हम combined footing बोलेंगे क्योंकि वो एक से ज़्यादा कॉलम है इसके अंदर। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो कॉलम है हर कॉलम को नेमिंग दिया रहता है। तो यहाँ पे नेमिंग दिया गया है S W sixteen, S W seventeen, okay, यहाँ पे, और यहाँ पे देखेंगे तो S W eighteen, S W nineteen, यहाँ पे स्लैश करके ये इसलिए दिया गया है क्योंकि ये एक बिल्डिंग का combined footing है। तो बिल्डिंग का जो footing है इसका जो है मिरर है, यानी कि अदर साइड भी सेम ऐसी ही footing है, इसलिए इसको एक कॉलम को दो नेमिंग किया गया है। यानी और फिर इस कॉलम में देखेंगे तो S T three, S T four, S T one, S T two, ये सब इसका नेमिंग है कॉलम का। और साथ में इसका साइज़ दिया गया है कि इस कॉलम की साइज़ क्या है, three hundred by two thousand three hundred. यहाँ पे देखेंगे तो इस सेम है थ्री, यहाँ पे इसकी साइज़ दिया गया है three hundred by four thousand four hundred fifty और इसमें भी ये भी सेम है। तो यहाँ पे कॉलम की साइज़ देख लिए किस तरीके से है। अब यहाँ पे आपको कुछ मेजरमेंट्स दिखेगा, तो मेजरमेंट्स मैं आपको बता दूं कि जैसे कि ये जो मेजरमेंट लिखा गया है दो मीटर पाँच सौ पचहत्तर, वो वो जो है ये जो footing की जो एंड पॉइंट है उससे इस कॉलम का जो मिडल पॉइंट है यहाँ तक का ये वैल्यू दिया गया है। उसी तरीके से जब यहाँ पे आप देखेंगे तीन मीटर आठ सौ पचास जो दिया गया है वो footing के एंड पॉइंट से ये जो इस कॉलम का जो मिड पॉइंट है वहाँ तक का ये दिया गया है। और इसके मिड पॉइंट से इसके मिड पॉइंट में कितना डिस्टेंस होता है वो डिस्टेंस यहाँ पे दिया गया है। इसी तरीके से यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे भी, तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे दिया गया है दो मीटर तीस की वैल्यू, तो वो है इस पॉइंट से लेके इस कॉलम का जो मिडल पॉइंट आता है वहाँ तक का। उसी तरीके से यहाँ पे दो मीटर तीस का जो वैल्यू दिया गया है वो इस पॉइंट से इस कॉलम का जो मिड पॉइंट है वहाँ तक का दिया गया है। और इसके इन दोनों कॉलम के जो बीच में जो डिस्टेंस होता है, जितना भी डिस्टेंस आया है वो डिस्टेंस यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे जितनी भी मेजरमेंट्स लिखी गई है वो सब एम एम में लिखी गई है ये। और यहाँ पे जो ये वैल्यू आप देख रहे हैं एक मीटर छः सौ पच्चीस, तो ये दिया गया है कॉलम का फेस पॉइंट। इस कॉलम का जो फेस पॉइंट है वो इतना है, ये भी सेम है इसलिए यहाँ पे लिखा नहीं है। तो ये आपने देख लिए। अब अब यहाँ पे आपको देखना है कि इसमें जो बॉटम में और जो टॉप में जो स्टील बार प्रोवाइड किया गया है उसको किस तरीके से प्रोवाइड किया गया है और कितने कितने एम एम का प्रोवाइड किया गया है।
तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे जो एल बार दिख रहा है ये, तो यहाँ पे दिखाया गया है कि 25 mm का डायमीटर यूज़ किया गया है 100 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस में। यहाँ पे बी ओ टी लिखा हुआ है, यानी कि बॉटम हो जाएगा। तो बॉटम में हमें 25 mm का बार यूज़ करना है 100 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे। उसी के उसी तरह और आगे आएंगे तो आपको सेम इसी सेम एक बार और ऐसी दिखेगा। तो लेकिन लेकिन इसके अंदर लिखा गया है 20 mm का बार यूज़ करना है 145 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस में बी ओ टी यानी कि बॉटम में। तो यहाँ पे दो बार यूज़ करना है बॉटम में, यानी कि ये जो आपको एक एरो का पॉइंट दिया गया है यहाँ पे हाफ करके दिया गया है एरो का पॉइंट, यानी कि हाफ पोर्शन में 25 mm का बार यूज़ करेंगे और ये हाफ पोर्शन में 20 mm का बार यूज़ करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक जो लंबी बार दी गई है, ये जो दिख रहा है एल पोर्शन में, तो यहाँ पे दिया गया है कि 20 mm का बार यूज़ करना है 145 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस में बी ओ टी यानी कि बॉटम में। तो यानी कि हो गया कि बॉटम में ये वाला बार भी यूज़ करना है 20 mm का, 25 mm का और ये 20 mm का। तो ये जो ये शॉर्टर लेंथ में हो गया और ये लॉन्गर लेंथ में हो गया। अब आपको जो ये डॉटेड लाइन दिख रहा होगा, एल एल बार है लेकिन ये डॉटेड लाइन है, और यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा ये एल बार डॉटेड लाइन। तो दोनों को जहाँ पे मर्ज हो रहा है तो यहाँ पे एक साथ लिख दिया गया है कि 12 mm का बार यूज़ करना है 145 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस में टॉप एंड बॉटम पे। तो अब यहाँ पे कैसा है कि इसको किस तरीके से प्रोवाइड करना है, यहाँ पे अब मैंने आपको बता दिया कि शॉर्टर स्पैन पे ये वाला है, लॉन्गर स्पैन पे ये वाला है, लेकिन पहले कौन सा आएगा, पहले लॉन्गर आने वाला है या शॉर्टर आने वाला है, वो डिसाइड करेगा आपका सेक्शन। तो यहाँ पे सेक्शन थ्री काटा हुआ है और सेक्शन फोर काटा हुआ है। तो सबसे पहले सेक्शन थ्री देख लेते हैं ये वाला, कि अगर हम यहाँ पे इसको अगर यहाँ से कट कर देंगे इस combined footing के और यहाँ पे खड़े रह के अगर देखेंगे तो हमें किस तरीके से दिखेगा सेक्शन में। एक्चुअली यहाँ पे जो साइज़ तो दी गई है, इसकी डेप्थ भी दी गई है, यहाँ पे मेंशन किया होएगा डी इक्वल टू एक मीटर दो सौ, यानी कि इसकी जो डेप्थ है वो भी यहाँ पे इसके अंदर मेंशन कर दिया गया है। फिर भी आपको सेक्शन दिखा देता हूँ मैं, सेक्शन थ्री। तो ये आप देख सकते हैं कि ये है सेक्शन थ्री। यहाँ पे जो डेप्थ है बारह सौ की वो यहाँ पे दिख रहा है आपको। यहाँ पे पाँच मीटर पाँच सौ साठ की जो है विड्थ वो यहाँ पे लिखी गई है, यानी कि लिखी गई है, यानी कि आप इसको यहाँ से खड़े होकर देख रहे हैं तो आपको ये लेंथ दिखेगी, तो वो लेंथ यहाँ पे मेंशन किया गया है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि ये जो पीसीसी किया हुआ है हंड्रेड एम एम, हंड्रेड एम एम का, उसके बाद से आप जब देखेंगे तो ये जो एल बार जो है बॉटम में सबसे पहले इसको प्रोवाइड किया गया, यानी कि शॉर्टर स्पैन पे जो बार प्रोवाइड किया गया उसको सबसे पहले यूज़ करना है, वो हो जाएगा, पे एरो देके इंडिकेट किया गया है, वो हो जाएगा 25 एम एम का hundred centre to centre distance पे, जो मैंने आपको इसमें बताया था।
और उसके ऊपर जो डिस्ट्रीब्यूशन बार यूज़ करना है वो लॉन्गर स्पैन वाला जो है उसको distribution as a distribution bar use करना है। उसके लिए यहाँ पे दिया गया है ट्वेंटी एम mm का बार यूज़ करना है 145 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे। उसी तरीके से अब ये बॉटम का हो गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये ये तो कर दिए हमने 25 mm का जो बार है वो सबसे नीचे आएगा और उसके ऊपर जो डिस्ट्रीब्यूशन बार है यानी कि जो लॉन्गर स्पैन वाला वो प्रोवाइड करेंगे। लेकिन इस तरफ आएंगे तो यहाँ पे थोड़ा चेंजेस है। यहाँ पे यहाँ पे जो शॉर्टर स्पैन पे भी 20 mm का बार यूज़ किया गया है, तो उसके लिए सेक्शन फोर कटा हुआ है। सेक्शन फोर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है सेक्शन फोर। अब यहाँ पे जब आएंगे तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि ये जो एल बार जो दिख रहा है आपको, तो उसके अंदर आपको यहाँ पे इंडिकेट किया गया है 20 mm का बार यूज़ करना है 145 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे। और यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन बार यूज़ करना है जो कि लॉन्गर स्पैन पे रहेगा वो 20 mm का यूज़ करना है 145 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे। तो ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखना है कि टॉप में जो बार यूज़ किया गया है उसका प्लेसिंग आ, उसका प्लेसिंग कैसा रहेगा, यानी कि शॉर्टर वाला पहले आएगा कि लॉन्गर वाला पहले आएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे शॉर्टर स्पैन पे लगा दिए, फिर लॉन्गर स्पैन पे लगाए। अब यहाँ पे जब टॉप में आएंगे तो पहले लॉन्गर स्पैन पे आएगा बार, यहाँ पे ये जो दिख रहा है आपको, और ये जो कंटिन्यूसली लाइन दिख रही है ये शॉर्टर स्पैन वाला है। तो यहाँ पे जो तीसरा जो बार पहले प्रोवाइड करेंगे वो हो जाएगा लॉन्गर स्पैन पे, जो कि हमें 12 mm का बार यूज़ करना है। और उसके बाद सबसे टॉप में रहेगा, यानी कि उसके बाद सबसे टॉप में रहेगा यानी कि फोर्थ नंबर ऑफ बार जो एल बार दिख रहा है यहाँ पे वो रहेगा, वो प्रोवाइड करना है, और वो भी रहेगा 12 mm का 145 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे। अब यहाँ पे बताया गया कि कैसा है कि हर एक कंसल्टेंट का जो रहता है ना डिज़ाइन थोड़ा बहुत चेंजेस रहता है, ज़्यादा नहीं, वो अपने हिसाब से देते हैं। यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे दिया गया है कि आपको जो एल लेना है वो 300 का लेना है, यानी कि जितना भी बार है टॉप वाला हो या बॉटम वाला हो या डिस्ट्रीब्यूशन हो, उसका जो एल लेना है आपको 300 का लेना है, यहाँ पे साफ मेंशन किया गया है। ओके, तो गाइस इस तरीके से आप किसी भी combined footing की डिटेल्स को, reinforcement डिटेल को आप रीड कर सकते हैं, उसको एक्चुअल साइट पे प्लेस कर सकते हैं, किसी तरीके की परेशानी नहीं होगी अगर इस तरीके से अगर इस तरीके से आप रीड करेंगे और उसको प्लेस करेंगे तो। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही था। I hope I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे, और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।